तो आज हम करते हैं कफ्षा तीन और चार के अंदर जो आपके स्वाल आते हैं गिन तारे से रिलेटिड यानिके अबैकस से रिलेटिड जो स्वाल आते हैं हम उनको करेंगे कि कोई भी संख्या दी होई होती है अबैकस के उपर आपने उनकों में लिखना है कि वह संख्या क्या बनती है ठीक है उधारन के लिए जैसे हमने यहां पर चार सवाल लिए हैं इनको हम समझेंगे और उसके बाद आप इनको अच्छी तरह से करना शीख जाएगे सबसे पहले हम यहां संख्या लेती हैं हमने यहां पर संख्याई वो चार उंकों की लिए है four digits नंबर लिए हैं तो कैसे करना है सबसे पहले हम इस तवाल को देख लेते हैं यहां पर आपको पता है जो four digit का जो नंबर होता है सबसे पहले उसमें क्या होता है Ones उसके बाद होता है Tens उसके बाद Hundred और उसके बाद Thousand ठीक है तो यह हमने 4 डिजिट के नंबर सारे के सारे लिए है और उसमें हम देखते हैं कि क्या संख्या निकल कर आती है अब हम यहां Ones के प्लेस पर देखें तो यहां गिल तारे में कोई भी बीड्स नहीं है तो इसका मतलब क्या है हम Ones के अंदर लिखेंगे सुन्या यानिके 0 यहां पर कोई भी संख्या अगर इधर बीड्स नहीं दिया हुआ है तो हम कुछ संख्या को माते है कि यहां पर कोई संख्या नहीं है और कोई संख्या का मतलब हम क्या लेंगे वाहाँ पर उसको 0 से डिलोट कर देंगे क्लियर है आगे हम 10s पर जाते हैं तो इसदे देखें 10s के अंदर भी कोई नहीं है तो हम यहाँ पर भी क्या भी देंगे जीओ कि यहाँ पर कोई भी संख्या नहीं है उसके बाद हम करते हैं 100 के अंदर 100 के अंदर देखें तो यहाँ पर भी कोई संख्या आपको दिखाई दे रही है क्या नहीं है तो इसका मतलब यहाँ पर भी 0 आएगा अब आगे हम चलते हैं, one's हो गया, ten's हो गया, hundred हो गया, अब आते हैं thousand के पर, thousand के उपर हम देखा कि यहाँ पर one, two, three, three beats है, तो हम क्या लिखते हैं यहाँ पर, three, तो हमारे पास जो संख्या आई, वो यह है, अब हम इसको करते हैं, one's, ten's, hundred, और इसके बाद हम कॉमा लगा द आते हैं three के बाद, तो हमारे पास संख्या कितने आई, three thousand, ठीक है, three thousand, ठीक है, next सवाल गढ tax देखते हैं, अब दूसरी सवाल गढ discriminines, यहां 1s के अंदर हमें कितने bits दिखाई दे रहे हैं ? 3 तो 1s कितने हैं हमारे पास ? 3 हैं अब 10s में चलते हैं 10s में देखो कितने bits हैं ? 2 तो हम क्या लिदेंगे यहां पर ? 2 अब आते हैं 100 के उपर 100 में कितने हैं ? 2 तो यहां भी क्या लिदेंगे हम ? 2 और 1000 के अंदर कितना है 1,2,3 तो हम यहां लिख देंगे 3 और 3 के बाद हम कोमा लगा देंगे तो असाले रहेगी पढ़ने में कितने होगी है 3,223 मतलब 3,213 तो इस गिंतारे के उपर इस अबैकस के उपर हमें यह संख्या दर्सानी होती है हमने दर्सा दें ठीक है अगला साल हम देख लेते हैं यहां पर 1s के अंदर कितने बीट्स है 2 10s में कितने है 1,2,3,4 तो हम यहां पर 4 लिख देंगे 100 के अंदर 1,2,3,4 तो यहां भी हम 4 लिख देंगे और 1000 के अंदर कितना है 1 तो हम यहां पर क्या लिख देंगे 1 और 3 की बाद हमको मा लगा देंगे तो हमारी संख्या जो नंबर बन के आए है वो क्या है 1,442 clear? next जो question है वो आपने खुद solve करना है आप इसको करें यहां 1s के अंदर 1,2,3,4,5,6 बीट्स हैं और 10 में 1,2,3,4,100 में कोई भी वीट्स नहीं है 1000 में 1,2,3 तो आप कमेंट में करके बताएं कि यह संख्या क्या बनेगी ठीक है? अगरे वीडियो में हम अगरे टोपिक के साथ मिलते हैं तब तर के लिए बाई बाई